hello friends, तो कैसे हैं आप? मैं आ गई हूँ एक बार फिर से एक नई recipe के साथ, जो है सहजन से बनती है। तो सहजन को हम मोरिंगा भी कहते हैं, ड्रम स्टिक्स भी कहते हैं, और ये एक मेडिसिनल प्रॉपर्टी है जो कि हमें इलाज में बहुत काम आती है। ये हीमोग्लोबिन को सही रखने में मदद करती है, कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है, वज़न को भी कम करने में मदद करता है, शुगर में भी बहुत फ़ायदा करता है, और हड्डियों और जोड़ों के लिए तो ये समझिए रामबाण इलाज है। तो इसको आप वीकली एक दो बार तो ज़रूर अपने खाने में यूज़ किया करिए। तो मैंने ली है मोरिंगा की कुछ पत्तियाँ डाल ली थी, उससे पत्तियों को इस तरह से निकाल लेंगे अच्छे से। और हमारे जो माननीय मोदी जी हैं, प्रधानमंत्री जी, तो वो तो शायद है लगभग रोज़ ही वो इसका यूज़ करते हैं अपने खाने में। लगभग रोज़ ही इसके पराठे या रोटी या फिर किसी भी तरह से वो इसको अपने खाने में ज़रूर इंक्लूड करते हैं। तो आप भी करिए और इससे फ़ायदा पाइए। तो इसको मैंने लिया है, अच्छे से सारी पत्तियाँ तोड़ ली हैं। पत्तियाँ बहुत छोटी-छोटी होती हैं, बिल्कुल जैसे कि मेथी होती है, हमारी हरी वाली मेथी, बिल्कुल उसी तरह से कुछ-कुछ लगती है। ये देखने में इसको इस तरह से निकाल लिया है। इसके बाद इसका अगला प्रोसेस है कि इसको धुलकर अच्छे से दो तीन पानी से साफ़ करेंगे हम, क्योंकि ये बड़े-बड़े पेड़ों में रहती है तो धूल मिट्टी बहुत लग जाती है इसके अंदर। ऊपर से हमें हालांकि दिखेगी नहीं, लेकिन मिट्टी बहुत होती है। तो इसको पहले धुलकर साफ़ कीजिए, फिर उसके बाद अगला प्रोसेस इसका आएगा। तो मैं जाती हूँ, इसको धुलकर लाती हूँ। तो ये लीजिए, मैंने धुल लिया है इसको और एक छन्नी में रख लिया है, जिससे पानी थोड़ा सा झड़ जाए इसका। और फिर इसको हम चॉपिंग बोर्ड पर रख कर मैं इसको कट कर लूँगी। आप जैसे भी चाहें वैसे ही इसको, जैसे हम मेथी कट करते हैं, पालक करते हैं, वैसे ही इसको कट करके रेडी कर लेंगे, बिल्कुल सब्ज़ी की तरह। और मैंने लिया है दो कटोरी आटा, उसमें ये जो पत्तियां हैं कट करी हुई वो डाल दी है। थोड़े बहुत मसाले डालेंगे। मैंने डाला अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक, और इसमें जाएगा भुना जीरा, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर। और इसको पानी डालकर थोड़ा सा टाइट डो रेडी कर लेंगे ऐसे इस तरह से, और उसमें थोड़ा सा घी लगाकर रख देंगे रेस्ट करने के लिए। मैंने इसके साथ एक सब्ज़ी बनाने की ट्राई किया है जो बहुत ही अच्छी बनी थी और बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन रहा। तो मैंने उसके लिए बैगन काट लिए हैं रिंग्स में। अब मैं बैगनों को मैरिनेट करूँगी। उसके लिए मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट, मिर्च, नमक, हल्दी, भुना जीरा और गरम मसाला डालकर पानी से हल्का सा मिक्स किया है। हाँ, थोड़ा सा आमचूर भी डाला था इसमें, और इसको इस तरह से मिक्स कर देंगे। सारे ही बैगन की जो भी रिंग्स हैं उनमें सब में अच्छे से लग जाना चाहिए मसाला। बढ़िया से मैरिनेट कर देंगे, थोड़ी देर के लिए इसको साइड में रख देंगे।
और दूसरी तरफ थोड़ा सा बेसन लेंगे, उसमें मिर्च, नमक डालकर और थोड़ा सा भुना जीरा डालेंगे और हल्के से उसको मिक्स कर देंगे। अब ये जो बैगन के रिंग्स मैंने लिए थे वो सारे इस बेसन में डिप कर लूँगी इस तरह से, और पैन में थोड़ा सा तेल डाल करके इसको सेलो फ्राई करेंगे। हम इसको डीप फ्राई नहीं करना है, सेलो फ्राई ही करना है। लेकिन ये पकने के बाद इस तरह से ये पक भी जाते हैं और बहुत ही अच्छे कुरकुरे से थोड़ा सा बिल्कुल बढ़िया सा टेस्ट आ जाता है। थोड़ा मसालेदार भी होता है, थोड़ा क्रंची भी होता है। तो इस तरह से जो बैगन नहीं भी खाते हैं वो भी इस तरह का बैगन खाने लगेंगे। अब देखिए आटे ने रेस्ट कर लिया, तो चलिए अब इसका काम शुरू करते हैं। मैंने एक बड़ा सा पेड़ा ले लिया है इस आटे का और इसको बेलकर बढ़िया सा पराठे की शेप में बेल लिया है। अब इसको मैं एक्चुअली लच्छा Paratha जैसा कुछ बनाने वाली हूँ, तो इस तरह से पतले पतले कट्स लगाए हैं। जिस तरह से मलाबार लच्छा Paratha हमारा बनता है कुछ उसी तरह से मैंने इसको बनाने का ट्राई किया है और ये बहुत ही अच्छा बना था। इस तरह से मैंने पतले पतले कट्स लगाए हैं इसमें और इन सबको एक साथ इकट्ठा कर लेंगे। इसके बाद इसको इस तरह से रोल करते हुए टैक करके इसको सूखा आटा लगाकर अच्छे से बेल लेंगे और बेलने के बाद इसको सेंक लेंगे। कुछ इस तरह से ये Paratha रेडी हो जाएगा। इसको बढ़िया सा दोनों साइड से सेकने के बाद घी, ऑयल जो भी आप लगाना चाहें उससे अच्छे से सेक कर रेडी करें। ये खाने में जितना टेस्टी उतना ही हेल्दी है हमारे लिए, हमारी हड्डियों के लिए बहुत ही अच्छा होता है ये। तो हर चीज़ में ये फ़ायदा करता है, इसलिए इसको ज़रूर अपने खाने में ऐड कीजिए और मुझे बताइए कि मेरी recipe आपको कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो thank you so much और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए and bye bye, take care. और।